पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
बड़े भाई की भूमिका में तो फिलहाल जो मुखिया होता है वही बड़ा होता है, ये तो स्वाभाविक है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post live और मैं हूं आपके साथ प्रभाकर पांडे। आपको बता दें कि बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री ने स्कूल को लेकर बड़ा फैसला लिया है। उन्होंने कहा है कि कोई भी हेडमास्टर स्वतंत्र राशि उनके पास नहीं होता है जो कि अपने स्कूल में मरम्मत कार्य को पूरा कर सके। अब उनके लिए बड़ा फैसला शिक्षा मंत्री ने लिया है। उन्होंने कहा है कि प्रत्येक स्कूल में हेडमास्टर को पचास हजार रुपये दिए जाएंगे जो कि स्कूल के मरम्मत कार्य हो सके। बड़ा फैसला लेते हुए उन्होंने बयान दे दिया है। और क्या कुछ कहते नजर आ रहे हैं sunil kumar, पहले आप इनका बयान सुने।
बड़े भाई की भूमिका में तो फिलहाल जो मुखिया होता है वही बड़ा होता है, ये तो स्वाभाविक है।
ठीक है, जरा सा जन सुनवाई हो जाए अब।
दो लाख जो बहालियाँ दो तरह की हैं, एक तो हम लोगों ने कहा कि सक्षमता वाली तो उनका तो अलग मामला है जिसमें कि एक लाख अस्सी हज़ार से ज़्यादा क्वालिफाई कर गए हैं, उनको पुनः चांस मिलेगा, आ, कुल मिलाकर पाँच बार उनको चांस मिलेगा। उसके अतिरिक्त प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक की बहाली का मामला है और कंप्यूटर शिक्षक की है, तो ये बहालियाँ शेष हैं। जैसे रिजल्ट आएगा तो हम लोग करेंगे।
सर एक सवाल यह है सर, सर ट्रांसफर पोस्टिंग का जो आपने कहा था कि हो जाएगा।
हमने कहा था पिछली बार कि इस महीने के अंत तक हम लोग निश्चित रूप से निर्णय ले लेंगे।
ठीक,
धन्यवाद। और एक और बात बताना चाहते हैं कि हम लोगों ने देखा, हमने अपने भ्रमण के दौरान और प्रधान अन्य पदाधिकारियों ने एक चीज़ महसूस किया कि स्कूलों में जो हेडमास्टर्स होते हैं, प्रधानाध्यापक होते हैं विभिन्न स्कूलों के, उनके पास अपना कोई स्वतंत्र राशि नहीं होती है जिससे छोटी छोटी मरम्मत करा सकें, या बल्ब ख़राब हो गया या शौचालय में दिक्कत हो गई या पीने का पानी में। तो हम लोगों ने पचास हज़ार रुपया प्रति स्कूल उस तरह से आवंटित किया है, रिवॉल्विंग फंड, जो उनको और किन किन बिंदुओं पर वो अपना छोटा मोटा रिपेयर करा सकते हैं, ताकि स्कूल का जो फंक्शनिंग है, खास करके अगर कहीं बल्ब फ्यूज़ कर गया, मरकरी ख़राब हो गई या बिजली की व्यवस्था गड़बड़ हो गई, पीने के पानी की या शौचालय में कुछ थोड़ी बहुत मरम्मती करानी हो, तो वो हम लोगों ने आदेश निकाल दिया है। और ये ताकि आ, स्कूल का जो फंक्शनिंग और बेहतर तरीके से हो सके।
विधानसभा चुनाव अगले साल होना है, इस बार हो रहा है कि बड़े भाई
नाम आया और सात तारीख को लालू यादव तेजस्वी सभी लोगों को बुलाहट हुआ सात अक्टूबर को।
आप सभी को नमस्कार। देखिए, कोर्ट की जो प्रक्रिया है तो उसमें किसी का कहना ठीक नहीं होगा। कोर्ट का अपना एक प्रोसीजर होता है, प्रक्रिया होती है, और कोर्ट उसमें जब केस ट्रायल पे आ जाता है, मैटर जब सबजुडिस हो जाता है, तो उसमें कोर्ट फिर फाइनल निर्णय लेता है। उस पर टीका टिप्पणी करना उचित नहीं है।
अच्छा, ये पहली बार है धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद है वो चुनाव हो रहा जम्मू कश्मीर में, इस बार पहली बार धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद।
तो चुनाव जो हो रहे हैं उसमें तो विभिन्न पार्टियां पार्टिसिपेट कर रही हैं और जनता जनार्दन जिनको उचित समझेगी अपना चुनाव करेगी। और बिहार में जैसे जनता जनार्दन ने माननीय मुख्यमंत्री जी को चुना, तो वहाँ भी जब काफ़ी दिनों बाद चुनाव हो रहा है, लोगों में उत्साह है और सभी पार्टियों को मौका मिला है और सभी पार्टियां अपने अपने भाग्य को आजमा रही हैं। सभी अपना काफ़ी दिनों बाद वहाँ खुल कर के वहाँ पर प्रचार प्रसार कन्वैसिंग हो रही है और देखिए रिज़ल्ट का हम लोग इंतज़ार करें।
ये अरविंद केजरीवाल है, वो मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया और आतिशी को मुख्यमंत्री बनाया। क्या ये पॉलिटिक्स कैसा देख रहे हैं, क्योंकि आने वाले समय चुनाव भी होना है दिल्ली में।
देखिए, उस पार्टी का वो इंटरनल मैटर है और आ, अपनी समझ से उन्होंने निर्णय लिया, लेकिन जो केसेस हैं, केसेस तो बरकरार रहेंगे। जो माननीय अरविंद केजरीवाल पर जो केसेस हैं, तो वो केसेस का तो निश्चित रूप से कोर्ट उसमें निर्णय लेगा, और जो राजनीतिक निर्णय है उसके लिए तो सभी पार्टियां स्वतंत्र हैं कि किस तरह का निर्णय लें, कौन मुख्यमंत्री होता है, कौन नहीं होता है, कौन इस्तीफा देता है, वो उनका अंदरूनी मामला है। लेकिन जहाँ तक कानूनी प्रक्रिया है, केसेस हैं, तो उसका तो कोर्ट निर्णय निश्चित रूप से ससमय लेगी।
जी बहाली प्रक्रिया है वो क्या वो धीमा हो गया क्या? क्योंकि कई पहले ऐसे घोषणा हुई थी।
जी।
बहाली जो प्रक्रिया है उसमें कई घोषणा आपकी तरफ से हुई थी।
देखिए, उसमें जो प्रधान अध्यापक और आ, प्रधान शिक्षक की जो बहाली की प्रक्रिया है, तो उसमें बदले हुए परिस्थिति में जो आरक्षण की व्यवस्था है उसमें कुछ बदलाव आया है, जो हाई कोर्ट का आदेश हुआ है, तो उसके परिस्थिति में उस तरीके से रोस्टर वो लोग क्लियर करके निश्चित रूप से अपना रिजल्ट निकालेंगे।
थोड़ा पीछे कर लीजिएगा भैया।
हम लोगों ने अनुरोध किया कि जल्द से जल्द आ, उसमें आ, निर्णय ले लें। और उसी तरह से यूनिवर्सिटी कमीशन भी जो प्रोफेसर्स, असिस्टेंट प्रोफेसर्स की बहालियां हैं, तो करीब तेरह सौ से ज़्यादा रिजल्ट आ चुके हैं।
अरे हिलाइए नहीं।
हम लोगों ने कहा कि और भी जो आ, हम लोगों ने अधियाचना की थी उसके मुताबिक हमको जल्द से जल्द असिस्टेंट प्रोफेसर्स भी दे दी।
sunil kumar ने कहा कि जितने भी स्कूल हैं उनके हेडमास्टर के पास स्वतंत्र राशि नहीं होने के कारण वो मरम्मत कार्य को पूरा नहीं कर पाते हैं। इसके इसको लेकर पचास हजार रुपये प्रत्येक स्कूल में हेडमास्टर को दिया जाएगा, जिससे कि स्कूल में मरम्मती का कार्य होगा किया जाएगा। तो वहीं कश्मीर में विधानसभा चुनाव पर उन्होंने कहा कि सारी पार्टियां वहां अपना भाग्य आजमा रहे हैं, लेकिन जनता जनार्दन के द्वारा ये फैसला किया जाता है कि वहां का मुख्यमंत्री का दावेदार कौन है। तो देखा जाएगा कि अब वहां मुख्यमंत्री कौन होंगे, लेकिन सभी पार्टियां वहां अपना अपना ताकत आजमा रहे हैं और उम्मीद है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ यानी एन डी ए की सरकार वहां भी बनने वाली है। इस तरह का बयान देते नजर आए। तो वहीं कोर्ट के द्वारा राउज रेवेन्यू कोर्ट के द्वारा समन जारी करने पर लालू यादव परिवार पर बड़ा उन्होंने कहा कि ये कोर्ट की मामला है, इस पर मैं कोई प्रतिक्रिया नहीं दूंगा, क्योंकि जो भी इसके मामले हैं ये कोर्ट फैसला देगी। और क्या कुछ कहते नजर आए मैंने आपको सुनाया। फिलहाल इस खबरों में बस इतना ही। आगे के तमाम खबरों के लिए बने रहें मेरे साथ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।